भाई और बेहनों, मैं आज आपको एक और बात याद दिला रहा चाहता हूँ। कॉंग्रेट की सरकार इतने दसकों तक रही है। लेकिन सबसे अधिक उपेक्षित देश की महिलाएं थी बहन बेटियां थी। आपने तो 2014 से पहले के दो दिन देखे हैं। आपने मुझे अपना बेटा समझ कर आशिरवाद दिया। मैंने भी ठान लिया कि पीडियों से जो आपको समझ से आ रही हैं। उन्हें आप पूरे करके ही रहूंगा। इसलिए हम जन्म से लेकर उम्र के आखिरी पढ़ाव तक महिलाओं के हर चुनोती को दूर करने का प्रयास कर रहे हैं। गरबावस्था के दौरान शिशू को पौश्ट्री खाना मिले। इसके लिए हमने मात्रू बंद्रा योजना चलाई। महिलाओं के बैंक खाते में पैसे बेजने शुरू किये। शिशू का जन्म अस्पताल में हो इसके लिए भी अभियान चलाया। बेटी को कोख में ही ना समाप्त कर दिया जाए। इसके लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे जनांदोलन शुरू किये। बेटी जब बड़ी होकर स्कूल जाने लगे तो सोचालाई ना होने की वज़े से स्कूल न छोड़े। इसके लिए करोडो सोचालाई बनाए। बेटी की शिक्षा जारी रहे। इसके लिए सुकन्या समरुदी योजना के इतना जादा बयाद दिया। बेटी बड़ी होकर कुछ अपना काम कर सके। इसके लिए बिना गारंटी मांगे लोन देने वाली मुद्रा योजना हमने शुरू की। बेटी अगर साइनी स्कूल जाना चाहे तो उसके लिए भी हमने साइनी स्कूल के दवार कोल दिये। बेटी अगर सेना में अपसर बना चाहे तो तीने सेनाओं में हमने बेटीों के लिए नियरास्ते बना दिये। बेटी को रसोई में लकडी का दुआ ना सैना पड़े। इसके लिए उजवला का गैस कनेक्शन दिया। बेटी को पानी के इंतजाम के में परिशान न होना पड़े। इसके लिए हमने हर गर पाइप से पानी दे रिकी योज़ना को आरम कर दिया। बेटी को अंदरे में ना रहना पड़े। इसके लिए हमने सौभागी होजना से मुक्स तो बिजली पर कनेशन दिया बेटी पैसे की कमी की वज़े से अपनी भीमारे छिपाए नहीं इसलिए हमने उसे आईश्मान कार्ड की ताकत दी बेटी का घर की संपती घर पर भी अधिकार हो इसके लिए पी-एम आवास के घरों मेंसे उसे संयूक से भागी दारी दी बेटी के नाम पर मकान देना का दिना किया माताओ बेटों बेटियों के लिए ऐसे ही काम कि डबल एंजिन सरकार करती हैं करती रहेगी और चादा करना चाहती हैं मुझे आपके आश्रिवाच चाहिए और इसने मैं देख रहा हूँ हिमाचल के राजनिती गरिवाच को बदलने की जिम्मेदारी हमारी माताओ बेहनों ने उठाई है